Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में भी हम subtitles की हेल्प से इंग्लिश के सेंटेंसेस, स्ट्रक्चर्स, फॉर्मेशंस, वर्ड्स, वो सब चीज़ें सीखने वाले हैं और बहुत ही यूज़फुल स्ट्रक्चर्स इस, इस वीडियो में आप लोगों को सीखने को मिलेंगे। तो ध्यान से देखिएगा और सजेस्ट करूँगा कि कोई नोटपैड, नोटबुक आप लेकर बैठिए ताकि कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको यूज़फुल लगे आप उसको लिख सकते हैं और ऐसी चीज़ों को अपनी ओवरऑल कन्वर्सेशन में ऐड कर सकते हैं। तो चलिए पहले सेंटेंस साथ वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला सेंटेंस है, मैं वही करता हूँ जो मुझे उत्साहित करता है। ठीक है, तो इसमें वही, ये जो सेंस लेकर चल रहा है ना, मैं वही करता हूँ जो, तो वही और जो, इस चीज़ पे ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। एक ही वर्ड यूज़ होगा, वॉट या विच। ठीक है, अगर काउंटेबल कोई चीज़ है तो हम विच का यूज़ कर देते हैं कि वही बोतल जो फ्रिज में रखी है। ठीक है, इस तरीके से, तो यहाँ पे विच का यूज़ हो जाएगा। किसी बात की बात चलती है तो मैंने कई बार बताया हुआ है वॉट का यूज़ करते हैं। किसी इंसान की बात कर चलती है तो हम हु का यूज़ करते हैं। और हम इन तीनों जगहों पे, मतलब इन तीनों की जगह हु, विच, what, what की जगह हम दैट का भी यूज़ कर देते हैं। ठीक है, तो मैं वही करता हूँ जो मुझे उत्साहित करता है। तो इसमें दो सेंटेंसेस हैं, पहला मैं वही करता हूँ, दूसरा जो मुझे उत्साहित करता है। दोनों ही सेंटेंस आपके प्रेजेंट इंडेफिनिट हैं, लेकिन आप पहला सेंटेंस देखो, मैं वही करता हूँ, तो मैं करता हूँ, इतना पकड़ो आप, वही को साइड में रख दो, मैं करता हूँ। सो प्रेजेंट इंडेफिनिट है, doer main word action. Doer कौन है? मैं, I, main word do, action करना, तो करने के लिए भी डू लगेगा। अब उस डू के अंदर जो एक्शन है, मेन वर्ड वाला डू छुपा और उसमें कोई चेंज नहीं आया। I do, मैं करता हूँ। वॉट, अब इस वॉट के अंदर आ गया वही जो, वही जो। सो what, वही जो, ये वॉट यहाँ पे यूज़ हो रहा है डूअर के तौर पे कि जो, जो करता है मुझे एक्साइट। ठीक है, तो what use हो रहा है डूअर, मेन वर्ड लगेगा डज, क्योंकि ये सिंगुलर है, जो मुझे करता है। So what does excite, excite यहाँ पे एक्शन के तौर पे लिया गया है, मतलब उत्साहित करना किसी को। ठीक है, उस चीज़ को हम एक्साइट बोलते हैं। So what does excite me, ठीक है, अब डज छुपा एक्साइट के अंदर और वो एस लग गया एंड में। सो what excites मी, ये सेंटेंस बना। ठीक है, so I do what excites me, मैं वही करता हूँ जो मुझे उत्साहित करता है। मुझे एक पल के बारे में बताएं, बताइए जब आपको लगा। अब ये सवाल इससे पूछा जा रहा है सामने से कि मुझे एक पल के बारे में बताइए। तो पहला जो ये सेंटेंस है, मुझे एक पल के बारे में बताइए, ये सेंटेंस है डू वाला, जहाँ पे हम किसी को कुछ करने के लिए बोलते हैं। तो ऐसे सेंटेंस में do action में छुप जाता है, कोई चेंज नहीं आता। नेगेटिव होगा तो डू बाहर आएगा नॉट के साथ, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव नहीं है। So tell me about one moment, simple सा ये एक्शन से ही बनता है कि मुझे बताओ एक ऐसे पल के बारे में, tell me about one moment, मुझे एक पल के बारे में बताओ जब आपको लगा।
ठीक है, अब सेंटेंस पकड़ते हैं डूअर से, आपको लगा, इससे पहले के लिए है जब, जब के लिए वैन लगाया, रख दिया साइड में, कब के लिए भी और जब के लिए भी वैन का यूज़ होता है, ठीक है। जब के लिए वैन को लगाया, साइड में रख दिया। डूअर से सेंटेंस पकड़ा, आपको लगा, अब ये लगा कैसे, फील करके लगा है या फिर सोच के लगा है, तो यहाँ पे आप फील का भी यूज़ कर सकते हो और थिंक का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो जब आपको लगा, आपको लगा, तो doer main word action past indefinite sentence है, डूअर है you, main word लगेगा डिड और एक्शन है या तो थिंक या फिर फील, दोनों में से कोई भी लगा सकते हो, मैंने थिंक लगा दिया। तो डिड छुपा थिंक के अंदर क्योंकि सिंपल सेंटेंस है और वो सेकंड फॉर्म बन गई थॉट, ठीक है। So tell me about one moment, मुझे एक पल के बारे में बताओ जब आपको लगा, when you thought या फिर when you felt भी लग सकता था, फील की सेकंड फॉर्म आ जाती, ठीक है। So tell me about one moment when you thought कि आप और बर्दाश्त नहीं कर सकते, ठीक है। की के लिए दैट लगाओ, साइड में रख दो, सेंटेंस पकड़ो, आप और बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब ये सेंटेंस कई तरीके से बन सकता है, you can not tolerate any more, ठीक है, you can not bear any more. Any more का मतलब होता है अब इससे ज़्यादा, मतलब इससे ज़्यादा, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्टेट, एक टर्म होती है जिसको हम बोलते हैं take it, I can not take it any more. इसका मतलब भी यही होता है कि मैं इसको और बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसका लिटरली मतलब ये नहीं मैं इसको और नहीं ले सकता, ऐसा नहीं, इसका मतलब ही ये होता है बर्दाश्त करना, I can not take it any more. वो कोई सिचुएशन हो, कोई नेगेटिविटी हो, कोई आपके पे चिल्ला रहा है, आपके कोई मतलब कोई भी चीज़ जिसमें आपको मतलब बुरा लग रहा है, गुस्सा आ रहा है, और जब आप बर्स्ट आउट होते हो, so it is like I can not take it any more, भाई मैं और नहीं झेल सकता इन सब चीज़ों को, इस तरीके से, ठीक है। तो की के लिए दैट लगाया, साइड में रख दिया। सेंटेंस है हमारे पास सकता है सकती है वाला, मेन वर्ड लगेगा कैन। नेगेटिव सेंटेंस है, फॉर्मेशन होगी डूअर मेन वर्ड not और एक्शन। डूअर कौन है? आप और बर्दाश्त नहीं कर सकते, डूअर है आप, सो you, main word लगा कैन, फिर नॉट, ठीक है, main word plus not, can not. अब एक्शन है बर्दाश्त करना, यहाँ पर टॉलरेट लगा दो या फिर can not take it any more. Take it, take it यहाँ पे एक्शन के तौर पे यूज़ हुआ, बर्दाश्त करने के तौर पे, ठीक है। So you, uh, you can not take it any more, any more का मतलब इससे ज़्यादा और ज़्यादा, ठीक, कि आप और बर्दाश्त नहीं कर सकते, that you can not take it any more. ये कह रहा है पता है किसी ने मुझसे ये सवाल नहीं पूछा है, ठीक है। अब ऐसे ऐसे हम हिंदी में बहुत बोलते हैं ना, पता है, पता है वो ना ऐसा इंसान है, पता है आज का दिन ना मेरा बहुत अच्छा था। तो ये जो पता है हम हिंदी में बहुत बोलते हैं, इंग्लिश के अंदर भी बहुत बोला जाता है, और इसको सिर्फ you know, you know, बस you know. अगर वैसे सेंटेंस को देखो तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, आप जानते हैं, इस तरीके से सेंटेंस में। इसमें सवाल ही पूछता है डू you know, ऐसे भी बोल सकते हैं, लेकिन you know बहुत ज़्यादा बोला जाता है, ठीक है। किसी ने मुझसे ये सवाल नहीं पूछा है, ठीक है। अब किसी ने नहीं पूछा है ये चीज़ है, ठीक। सो या तो आप एनीबडी और नॉट का यूज़ कर दो कि यहाँ पे एनीबडी हम ले लेंगे डूअर के तौर पे और नॉट लगा देंगे, फिर आप नोबडी का यूज़ करो और नोबडी यहाँ पे एक डूअर की तरह काम करेगा, ठीक है। किसी ने नहीं पूछा, इसमें अब इसमें अब नेगेटिव मतलब अब नॉट नहीं आएगा नेगेटिव सेंस के लिए, क्योंकि नो बडी हमने ले ली। जैसे नेवर का यूज़ करते हैं ना, सो नेवर लगाते हैं तो नॉट नहीं लगाते, ऐसे ही नो बडी तो नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है। You know किसी ने मुझसे ये सवाल नहीं पूछा है, ठीक है। तो किसी ने भी नहीं, इसके लिए मैंने टर्म लिया नो बडी, ये मेरा नो बडी है डूअर, यहाँ पे नो बडी। फिर मेन वर्ड लगाया क्योंकि ये सेंटेंस कौन सा बना, ये सेंटेंस बना आपका प्रेजेंट परफेक्ट। अब नो बडी, एनीबडी, ये जो होते हैं सिंगुलर ट्रीट होते हैं, कई बार बताया मैंने, ठीक है, सिंगुलर ट्रीट होते हैं। तो सिंगुलर के साथ लगेगा has main word, nobody has. Action की थर्ड फॉर्म आती है कोई भी परफेक्ट सेंटेंस हो। सो आस्क पूछना एक्शन है, इसकी थर्ड फॉर्म लगेगी asked. So you know nobody has asked me this question, ठीक है। पता है मुझसे किसी ने मुझसे ये सवाल नहीं पूछा है, ठीक है। मैं अब इसके बारे में सोच रहा हूँ, ठीक है, मैं अब इसके बारे में सोच रहा हूँ। अब ये जो अब है, जैसे मैंने बताया ना ऑलरेडी, नेवर, जस्ट, और ये जो अब भी आया है, ये जो चीज़ है ना, ये छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं। या तो सेंटेंस में आप एक्शन से पहले लगा दो, एक्शन से पहले, सेंटेंस से पहले लगा दो वो भी चलेगा, सेंटेंस के बाद में लगा दो वो भी चलेगा, बीच में लगाना है तो एक्शन से पहले। तीनों तरीके से बताता हूँ। पहले इस अब को साइड में कर दो, ठीक है, बाद में समझाऊंगा। अभी मैं इसके बारे में सोच रहा हूँ, सेंटेंस कौन सा है, present continuous, is M R का यूज़ होगा, एक्शन के फर्स्ट फॉर्म में I N G आएगी। फॉर्मेशन क्या है, doer main word action. Doer कौन है, मैं, आई, मेन वर्ड एम, ठीक है, एक्शन के फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G, action क्या है, सोचना। सो I am thinking, मैं सोच रहा हूँ about it, I am thinking about it. अब नाउ मैंने एंड में लगा दिया, ये भी चलेगा। नाउ अगर मैं सबसे पहले लगाता, now I am thinking about it, मैं इसके बारे में अब सोच रहा हूँ, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। I am now thinking about it, ये भी सेंटेंस बिल्कुल सही है। तो तीनों फॉर्मेशन में से जो आपको ठीक लगे आप वो यूज़ करो, ठीक है। मैं अब इसके बारे में सोच रहा हूँ, I am thinking about it now. मुझे याद है मैं एक टीवी सीरियल की शूटिंग कर रहा था। अब जो पहला सेंटेंस है मुझे याद है तो सिंपल है, I remember, ठीक है, I remember simple है। सो I remember, मुझे याद है मैं एक टीवी सीरियल की शूटिंग कर रहा था। पास्ट कॉन्टीन्यूस सेंटेंस है, ठीक है जी, पास्ट कॉन्टीन्यूस का सिंपल सेंटेंस है ये वाला, और इसमें डूअर मेन वर्ड एक्शन के first form plus I N G. Doer कौन है, मैं, आई।
मेन वर्ड लगेगा वॉज। एक्शन क्या है यहाँ पे? शूट करना, ये एक एक्शन ही होता है शूट, ठीक है। सो आई वॉज शूटिंग, मैं शूट कर रहा था। I was shooting for a TV serial, एक टीवी सीरियल के लिए, एक टीवी सीरियल के लिए मैं शूट कर रहा था, ठीक है। तो मुझे याद है मैं एक टीवी सीरियल की शूटिंग कर रहा था। I remember I was shooting for a TV serial. अब अगर मैं यहाँ पे ये बोल दूंगा ना कि I was shooting a TV serial, इसका मतलब पता है क्या आएगा? इसका मतलब आएगा मैं टीवी सीरियल को शूट कर रहा था, मतलब मैं डायरेक्टर था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे फॉर का लगाना क्यों ज़रूरी हुआ? क्योंकि मैं उस चीज़ के लिए शूट कर रहा था, ठीक है। मैं उसकी शूटिंग कर रहा था, मैं उस चीज़ में काम कर रहा था, मैं शूट नहीं कर रहा था, ठीक है। मैं तो वहाँ पे मतलब, अ, मतलब मैं करने वाला नहीं था, मैं वहाँ पे काम कर रहा था। So I was shooting for a TV serial, इस तरीके से बनेगा। 2007 की बात है और मैं इस शहर में नया था, ठीक है। अब यहाँ पे एक बहुत अच्छी फॉर्मेशन है, जैसे हम बोलते हैं ना भाई 1995 की बात है, मतलब 1947 की बात है जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, ठीक है। सो इस चीज़ पर कंफ्यूज होने की ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आपको सिंपल बोल देना है इट वॉज 2007, ठीक है, जिसकी भी बात चल रही है, सिंपल है, सिंपल पास्ट फॉर्मेशन में रख दिया, सिंपल पास्ट के फॉर्मेशन में रख दिया। इट वॉज 2007, ये 2007 था जब ऐसा कुछ हुआ था, इस तरीके से, ठीक है। और मैं इस शहर में नया था, और के लिए एंड लगाओ, साइड में रख दो, सेंटेंस बचा मैं इस शहर में नया था, इसके अंदर कोई एक्शन ही नहीं है। ये है सिंपल पास्ट का सेंटेंस। तो किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था, फॉर्मेशन होती है ये। सो मैं इस शहर में नया था, किसकी बात करें, मैं, आई, मेन वर्ड क्या लगेगा, वॉज, ठीक है। अब मैं क्या था, इस शहर में नया, ठीक है। तो यहाँ पे इनका भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। I was new in this city, ऐसी जगह पर टू का ज़्यादा यूज़ मिलेगा, ठीक है। I was new to, मैं इस शहर के लिए नया था, इस तरीके से। I was new to this city, मैं इस शहर पे नया था, वो वाला सेंस बनेगा। सो 2007 की बात है और मैं इस शहर में नया था। It was 2007 and I was new to this city, और बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, ठीक है। अब देखो बहुत तेज़ बारिश होना, रेनिंग हैविली बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड, जो यहाँ पे आयुष्मान ने बोला, तो कभी आप वो सुनो तो कंफ्यूज हो जाओ, इसलिए मैंने उसकी एग्जैक्ट स्टेटमेंट ही रखी है। इट वॉज पोरिंग, ठीक है। तो present in, uh, present, sorry, past continuous sentence ही है ये। तो यहाँ पे पोर का मतलब होता है उड़ेलना, बरसना, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो जब बहुत तेज़ बारिश को बोल दिया तो इसने यहाँ पे इसको पोरिंग बोला है, ठीक है। तो पोरिंग का मतलब होता है जैसे जग में पानी भरा हुआ उड़ेल दिया, वो वाला पोर। और बरसना, एकदम ऊपर से कोई चीज़ बरस गई तो उसको हम पोर बोलते हैं। तो यहाँ पे इसने बहुत तेज़ बारिश के लिए इस वर्ड का यूज़ किया हुआ है, बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। तो मैंने बोला हुआ है धूप के लिए, बारिश के लिए, मौसम की ऐसी चीज़ों के लिए ना आप इट से सेंटेंस शुरू करो, बहुत ईजी बनेगा। सो इट वॉज पोरिंग, बहुत तेज़ बारिश हो रही थी।
क्योंकि वो मानसून का मौसम था। अब यहाँ पे फिर मौसम की बात आ गई, ठीक है। अब क्योंकि के लिए यहाँ पे बिकॉज का यूज़ कर सकते हो, लेकिन एज का यूज़ ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। जैसे कि अगर मैं मतलब कोई एक चीज़ पहले बता दूँ ना कि ये चीज़ मैंने की क्योंकि ऐसा था, जो ऐसा सेंटेंस आता है ना, तो वहाँ पे आप बिकॉज की जगह एज का यूज़ आप ज़्यादा देखोगे। जैसे कि yes I yelled at him, मैं उसके ऊपर चला as he was making noise, ठीक है। तो एज का यूज़ ज़्यादा मिलेगा, बिकॉज का भी कर सकते हो, धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। सो इट वॉज पोरिंग, बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। अब वो क्यों हो रही थी? As it was a monsoon time, ठीक है। सो वो क्योंकि वो मानसून का समय था। अब इस सेंटेंस के अंदर भी कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ एक कंडीशन, एक स्टेट बताई जा रही है, तो सिंपल पास्ट का सेंटेंस है, फॉर्मेशन वही रहेगी। किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था। सो किसकी बात कर रहे हैं, वो मतलब वो बारिश का समय था, तो वो की बात चल रही है, तो इट का यूज़ हो गया यहाँ पे क्योंकि मौसम के लिए यूज़ कर रहे हैं। फिर मेन वर्ड लगा, सिंगुलर है तो मेन वर्ड में वॉज आया। अब वो क्या था, मानसून का time, so it was a monsoon time, ठीक है जी, क्योंकि वो मानसून का समय था, as it was a monsoon time. Pack up रात को दो तीन बजे हुआ, ठीक है। सो पैकअप रात को दो तीन बजे हुआ। यहाँ पे हमने पैकअप जो है ये एक डूअर के तौर पे ही लिया है, ठीक है। सो पैकअप डिड हैपन, ये आना चाहिए, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ठीक है। कराया गया नहीं हुआ, वो चीज़ अपने आप हो गई। पता है एक बार एक सेंटेंस आया था मेरे सामने भी, मुझसे पूछा गया था, क्लास में पूछा गया था एक्चुअली कि मार्केट बंद हो गई है, मार्केट हैज़ क्लोज्ड या मार्केट हैज़ बीन क्लोज्ड। पूरी क्लास में मार्केट हैज़ बीन क्लोज्ड पे उठाया था हाथ, मैंने मार्केट हैज़ क्लोज्ड पे उठाया था, क्योंकि अगर कोई पुलिस वाला आके डंडा पटका के मार्केट बंद करवाएगा तब वो पैसिव है। अगर वो मार्केट अपने आप ही बंद हो गई है तो वो करवाई नहीं गई है, मार्केट हैज़ क्लोज्ड आएगा, ठीक है। तो ये छोटी सी चीज़ है। सेम यहाँ पे पैकअप हैपन्ड, पैकअप अपने आप हुआ था, वो वो किसी ने कराया नहीं था, तो ऐसी चीज़ों में ना पैसिव में मत जाया करो, ठीक है। सो पैकअप रात को दो तीन बजे हुआ, pack up did happen, doer main word action, और डिड छुपा हैपन के अंदर सेकंड फॉर्म बन गया। Pack pack up happen at two three o'clock in night, in the night, कि रात को। अब यहाँ पे o'clock in the night की जगह आप ए एम भी लगा सकते हो कि दो तीन बजे अगर मैंने एंड में ए एम लगा दिया तो वो रात के अपने आप सेंस दे देगा, ठीक है। सो पैकअप हैपन्ड एट या फिर अराउंड, इसका भी कि लगभग इसके आसपास, so at two three o'clock in the night. मुझे लगा कि इतने सारे अभिनेता हैं, कोई तो मुझे घर छोड़ देगा, ठीक है। अब इसको लगा कैसे, इसने सोचा, ठीक है। यहाँ पर तो सिंपल समझ में आ रहा है कि I did think, doer main word action, past indefinite sentence है, डिड छुपा थिंक के अंदर सेकंड फॉर्म बन गया। आई थॉट, मुझे लगा इतने सारे एक्टर्स हैं, ठीक है, अब की के लिए दैट लगाना चाहो लगा दो, इग्नोर करना चाहो इग्नोर कर दो। सेंटेंस पकड़ते इतने सारे अभिनेता हैं, इतने सारे एक्टर्स हैं। अब ये सेंटेंस है जहाँ पे हम किसी के होने की, एग्जिस्टेंस की, प्रेजेंस की बात कर रहे हैं। मैंने कई बार बताया हुआ है, ऐसा कोई सेंटेंस आता है, अब देयर से शुरू करो और देयर के बाद मेन वर्ड लगेगा, फिर देखो सेंटेंस कितना इजी है। अब यहाँ पे पहले ये देखो, इतने सारे अभिनेता हैं, सिंगुलर की बात हो रही है कि प्लूरल की बात हो रही है? प्लूरल की बात हो रही है। देयर के साथ यूज़ होता है आपका is am are was were will be, इस तरीके की चीज़ें जो सिंपल सेंटेंस में यूज़ होती है। सो प्लूरल की बात चल रही है तो देयर के साथ आर लगेगा, there are. अब क्या है, बहुत सारे अभिनेता, so there are lots of actors, ठीक है, there are lots of actors, क्योंकि बहुत सारे अभिनेता हैं, इतने सारे अभिनेता हैं, कोई तो मुझे घर छोड़ देगा, ठीक है, समझ रहे हो। इस तो को इग्नोर करो, हिंदी में हम इस तरीके से बोलते हैं, अगर इंग्लिश में तो से सेंटेंस शुरू हो रहा है तो उसके लिए कुछ बनाएंगे, वरना इग्नोर कर देंगे। जैसे मैंने अभी बोला ना, तो उसके लिए कुछ बनाएंगे, ये सेंटेंस तो से शुरू हुआ, इसके लिए बनाना पड़ेगा, राइट। लेकिन जैसे यहाँ पे है कोई तो मुझे घर छोड़ देगा, तो यहाँ पे तो को इग्नोर किया जा सकता है, कोई मुझे घर छोड़ देगा। सेंटेंस कौन सा है, ये है फ्यूचर इंडेफिनिट सेंटेंस, ठीक है। अब यहाँ पे एक छोटी सी गलती है, ये गलती पहले मैं सोचा था कि ठीक कर दूं, फिर मैंने कहा कि चलो छोड़ो, इस गलती को रहने देते हैं, क्योंकि आप लोग पढ़ोगे, अगर सुनना, कोई मेरी बात सुन रहा है तो वो सीख लेगा, या फिर किसी का रिवीजन अगर मतलब कि किसी को ऑलरेडी पता है तो वो यहाँ पे कैच भी कर लेगा। यहाँ पे एक छोटी सी गलती है, गलती क्या है, आप यहाँ पे पॉज करके कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, और लिखने के बाद अगर आपको पता है तो लिख दो, नहीं पता तो सुनो। पास्ट में बैठ के हम कोई बात सोच रहे हैं फ्यूचर की, और वो टाइम मेरे लिए अब पास्ट बन चुका है, वो टाइम भी पास्ट बन चुका है, तो वहाँ पे वुड का यूज़ होता है। जैसे ये है कि इसने सोचा कि कोई तो घर छोड़ देगा, अब जब ये अभी ये बात कर रहा है, इसके लिए दोनों टाइम पास्ट के हैं कि मैं पास्ट में बैठ के ये सोच रहा था कि कोई ये कर देगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आज हो गया आपका छब्बीस तारीख, मैं बात कर रहा हूँ चौबीस तारीख की, किसी से आज मैं बात कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि भाई चौबीस तारीख को सुबह मैं उठा, मैंने देखा ग्यारह बज रहे हैं, तो मैंने सोचा कि बारह बजे से पढ़ूंगा, ठीक है। तो अब वो बारह बजे भी मेरे लिए छब्बीस तारीख को पास्ट हो चुका है, चौबीस तारीख का बारह बजे भी, लेकिन मैं ग्यारह बजे बैठ कर सोच रहा था कि मैं पढ़ूंगा बारह बजे से। So I was thinking that I would study, तो ऐसे जगह वुड का यूज़ होगा, ठीक। तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, मुझे लगा कि इतने सारे अभिनेता हैं, कोई तो मुझे घर छोड़ देगा, यहाँ पे विल का यूज़ नहीं होगा, यहाँ पे वुड का यूज़ होगा, तो मेन वर्ड यहाँ वुड बनेगा। सो डूअर मेन वर्ड एक्शन की ही फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है, कोई, समबडी, फिर लगेगा वुड, फिर एक्शन आएगा घर छोड़ना, तो छोड़ने को हम ड्रॉप बोलते हैं। So someone will drop me home, drop me home बोल दो, ड्रॉप मी एट होम बोल दो, ठीक है, दोनों सही हैं। सो मुझे लगा कि इतने सारे अभिनेता हैं, कोई तो मुझे घर छोड़ देगा। I thought there are lots of actors, someone would drop me home, ठीक।
लेकिन सब चले गए। <laughs> अब एक्शन वो सॉरी डूअर कहाँ से है? सब चले गए। इससे पहले क्या है? लेकिन, इसको लगा के साइड में कर दो, लेकिन के लिए बट लगाया, सब चले गए, ठीक है। सो सबको हम बोलेंगे एवरीवन या फिर एवरीबडी, दोनों के लिए आप लगा सकते हो। So doer main word action, everybody did, यहाँ पे आप लीव का भी यूज़ कर सकते हो, गो का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कहीं से चले जाना, लीव का भी यूज़ हो जाता है, ठीक। तो पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है एवरी वन डिड लीव या फिर एवरी वन डिड गो, ठीक है। डिड छुपा, गो के अंदर सेकंड फॉर्म बन गई वेंट, बट एवरीबडी वेंट, और यहाँ पे लीव का यूज़ करते करते तो एवरीबडी लेफ्ट आ जाता, ठीक है। लेकिन सब चले गए, बट एवरी वन वेंट। मैं उस स्टूडियो में आखिरी था, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे भी बोल सकते हैं I was last in that studio, simple है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे वन का यूज़ हो जाता है कि मैं आखिरी वाला था, इस तरीके से। So I was the last one in that studio. Sentence कौन सा है? सिंपल पास्ट, कोई एक्शन है ही नहीं इसमें। मैं उस स्टूडियो में आखिरी था, इसमें कोई एक्शन नहीं है। सो, किसकी बात कर रहे हैं? फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था, मैं की बात कर रहे हैं, सो आई, उस फिर लगेगा वॉज। अब मैं अकेला था, so I was the only one in that studio, ठीक है। You are the only one I talk to so much, like तुम ही हो जिससे मैं इतनी बात करता हूँ, इस तरीके से, ठीक है। You are like she is the only one I hate a lot, मतलब सिर्फ वही है वो इकलौती, इस तरीके से जिससे मैं नफरत करता हूँ, ये इस तरीके से हम बोलते हैं, ठीक है। So I was the only one in that studio, उस स्टूडियो में मैं आखिरी था, मैं अकेला था, सॉरी लास्ट वन है यहाँ पे। So I was the last one, ठीक है। ओनली का भी यूज़ हो जाता है कि सिर्फ मैं ही था, इस तरीके से। So I was the last one, मैं आखिरी था, ठीक है, इस तरीके से। I was the first one who came in this office, मैं पहला था जो इसका ऑफिस में आया था, ऐसे हम बात करते हैं, ठीक है। Your video is the first one which I watch in the morning, कि आपकी वीडियो सबसे पहली होती है जो मैं सुबह देखता हूँ या देखती हूँ। मुझे कोई ऑटो नहीं मिल रहा था। अब यहाँ मिलने के लिए मैंने कई बार बताया हुआ है, ऐसे जगह पर गेट का यूज़ करो, ठीक है, गेट का, ठीक है। फाइंड का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, फाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गेट का यूज़ बहुत ज़्यादा मिलेगा आपको। सेंटेंस कौन सा है? मुझे कोई ऑटो नहीं मिल रहा था, इस सेंटेंस है आपका पास्ट कॉन्टीन्यूस, ठीक है, क्योंकि मिलना एक एक्शन के तौर पे है। So doer main word action के फर्स्ट फॉर्म में I N G. Doer कौन है? मैं, आई। मेन वर्ड लगेगा वॉज। एक्शन क्या है? मिलना। एक्शन के फर्स्ट फॉर्म में I N G, I was getting, ठीक। लेकिन नेगेटिव सेंटेंस है, सो डूअर मेन वर्ड फिर नॉट आएगा। So I was not getting, क्या नहीं मिल रहा था? कोई भी auto. So I was not getting any auto, मुझे कोई ऑटो नहीं मिल रहा था।
मुझे तो पता भी नहीं था कि मुंबई में छाता लेकर चलना पड़ता है, ठीक है। अब इस तो को इग्नोर कर देना, ठीक, पता भी नहीं था। अब मैंने बताया हुआ है ऐसी जगह पे हिंदी में जिस चीज़ के बाद आपको भी मिल रहा है, इंग्लिश में उस चीज़ से पहले आप इवन लगा दो। जैसे यहाँ पे भी लग रहा है पता के बाद, पता भी, इंग्लिश में इस पता को बोलेंगे नो, राइट, एड्रेस वाला तो नहीं है ये, सो नो बोलेंगे। अब इस नो से पहले इवन लगा दो, ठीक। तो मुझे पहले हम इतना पकड़ते हैं, मुझे पता नहीं था, ठीक है, मतलब मैं नहीं जानता था। Past sorry present indefinite sentence है, present indefinite, doer main word not action. Doer कौन है, मुझे नहीं पता था, तो आई, फिर लगेगा आई के साथ, सॉरी पास्ट इंडेफिनिट है ये, मुझे नहीं पता था तो पास्ट इंडेफिनिट है, पहले लगा आई, फिर मेन वर्ड लगेगा डिड, फिर लगेगा नॉट, ठीक है, और एक्शन क्या है, पता होना, जानना, तो no, I did not know ये बनेगा। अब ये भी वाला जो सेंस है, पता भी नहीं था, तो पता के बाद भी आ रहा है तो इवन लगाएंगे हम नो से पहले। I did not even know, मुझे पता भी नहीं था, ठीक है, इस तरीके से। <clears throat> क्या नहीं पता था कि मुंबई में छाता लेकर चलना पड़ता है, ठीक है। अब की के लिए दैट लगा के रख दो साइड में, मुंबई में छाता लेकर चलना पड़ता है, कैसे बनाओगे? <laughs> ठीक है, अब यहाँ पे देखो ध्यान से समझना, यहाँ पे वन का भी यूज़ हो सकता है, ठीक है, one has to carry umbrella. अगर मैं वन का यूज़ लेकर बनाता हूँ कि वन हैज़ टू, मतलब ये भी सेंस बिल्कुल सही लेकर चलेगा, मतलब हर इंसान को, एक आदमी को, इस तरीके से। एवरी वन का भी यूज़ हो सकता है कि every one has to carry umbrella, कि सबको लेकर चलना पड़ता है, ठीक है। यू का यूज़ बहुत ज़्यादा कॉमन है, ठीक है, यू का यूज़ कि you have to do this, कि भाई आपको ये करना होता है, मतलब सब ऐसा ऐसा होता है, इस तरीके से कि मुंबई में छाता लेकर चलना पड़ता है। सेंटेंस का जो एक्शन है यहाँ पे, ठीक है, वो है यहाँ पे करना, कोई चीज़ करना पड़ना, तो हैव टू एक्शन के तौर पे यूज़ होगा। और सेंटेंस ये कौन सा है, डू वाला है, मतलब एक, एक तरीके से डू वाला ही होता है ये, ठीक है। तो डू छुपा हुआ है एक्शन के अंदर कि चलना पड़ता है, ताहे तीहे वाला सेंटेंस है, है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का, लेकिन करना पड़ना वाले सेंस के लिए एक्शन जो यूज़ होगा वो एक्शन हैव टू यूज़ होगा, बस। सो सेंटेंस की फॉर्मेशन क्या होगी, doer main word action. Doer कौन है, मैंने, मैंने इस चीज़ को ऐसे ले लिया कि आपको छाता लेकर चलना पड़ता है, सो you main word लगेगा do, action लगा हैव टू, डू छुपा हैव टू के अंदर कोई चेंज नहीं आया, यू हैव टू, ठीक है। अब क्या करना पड़ता है हमें, you have to carry an umbrella, छाता लेकर चलना पड़ता है इन मुंबई, मुंबई में, राइट, समझ गए। मुझे तो पता भी नहीं था कि मुंबई में छाता लेकर चलना पड़ता है। I did not even know that you have to carry an umbrella in Mumbai.
नेक्स्ट है सेंटेंस, क्योंकि बारिश यहाँ कभी नहीं रुकती। अब ये सेंटेंस मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा। देखो, क्योंकि के लिए because लगाओ, साइड में कर दो, ठीक है। एज का यूज़ भी यहाँ पे आप यहाँ कर सकते थे, ठीक है। Because लगाया, साइड में रख दिया। बारिश यहाँ कभी नहीं रुकती। पहली, पहला सेंटेंस मैं बताता हूँ कि इसको सिंपल सेंटेंस में लेके, सिंपल प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस लेते हैं। बारिश को एक डूअर के तौर पे मान लेते हैं। सो डूअर के तौर पे हमने माना, और यहाँ पे कभी नहीं के लिए नेवर का यूज़ करना है। नेवर का जब यूज़ करेंगे तो नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है। जब नॉट नहीं, नहीं लगाएंगे तो जो उसकी हेल्पिंग वर्ब है वो एक्शन में छुपेगी, राइट। रेन को मैंने सिंगुलर ट्रीट किया है, सिंगुलर। सो रेन डूअर हो गया, नेवर कभी नहीं। एक्शन जो है अब यहाँ पे रुकना, स्टॉप, सिंगुलर है तो एक्शन में छुपेगा डस, और डस छुपेगा तो एस या ई एस आएगा। So rain never stops here, समझ में आ गया, ठीक है। दूसरा, आप अगर मुझे ये बोलोगे सर it, जैसे मैंने बताया हुआ कि मौसम के लिए हम इट का यूज़ करते हैं, तो इट का यूज़ भी यहाँ पे आप कर सकते हो। It never stops raining here, ये भी बन सकता है कि यहाँ पे बारिश पड़ना कभी नहीं बंद होता। It never stops raining here, it is always raining here, यहाँ पे हमेशा बारिश ही होती रहती है। ये भी सेंटेंस बिल्कुल सही है। तो आपको जो ठीक लगे वो आप बना सकते हो। मैंने क्या बनाया, क्योंकि बारिश यहाँ कभी नहीं रुकती, because rain never stops here. मैं गोरेगांव ईस्ट से अंधेरी तक पैदल गया था, ठीक है। सेंटेंस कौन सा है? सेंटेंस है ये आपका पास्ट इंडेफिनिट, ठीक। अब यहाँ पे गया ये एक्शन नहीं है, मैं पैदल गया ये एक्शन है। I went on foot, आप ये भी लगा सकते हो कि मैं पैदल गया, तो यहाँ पे गो ऑन फुट ये भी एक एक्शन ले सकते हो, उसकी सेकंड फॉर्म लग जाएगी वेंट ऑन फुट, ठीक है। दूसरा तरीका सिंपल, आप वॉक का यूज़ करो, पैदल चलने के लिए वॉक का यूज़ कर दो। ये आजकल बहुत हो रहा है कि वॉक को एक तरीके से एक्शन के तौर पे ऐसे ले लिया जाता है, ठीक है। सो पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है? मैं, आए, फिर लगेगा did, action हुआ यहाँ पे वॉक, did छुपा वॉक के अंदर वॉक्ड बन गया। I walked मतलब मैं पैदल गया, from Goregaon east to Andheri, Goregaon east से अंधेरी तक, ठीक है। सेंटेंस बना, मैं गोरेगांव ईस्ट से अंधेरी तक पैदल गया था। I walked from Goregaon east to Andheri. और कोई ऑटो नहीं थे, कोई टैक्सी नहीं थी, ठीक है। अब किसी चीज़ की प्रेजेंस की बात करते हैं, मैंने बताया देयर का यूज़ करेंगे और साथ में आपका मेन वर्ड आ जाएगा, ठीक है। अब किसी चीज़ की कोई चीज़ नहीं थी, किसी चीज़ की एग्जिस्टेंस वहाँ थी ही नहीं, प्रेजेंस थी ही नहीं, तब भी देयर का यूज़ होगा, उसके साथ लगेगा आपका हेल्पिंग वर्ब, लेकिन नो का यूज़ हो जाएगा। मेरे बैग में पेन है, so there is a pen in my bag. मेरे बैग में पेन नहीं है, there is no pen in my bag, इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या हुआ, और के लिए एंड लगा के साइड में कर दिया, कोई ऑटो नहीं थे, ये प्लूरल फॉर्म में लिया है, ठीक है। सो there के साथ लगेगा वर, क्योंकि प्लूरल फॉर्म है, फिर लगेगा no, there were no autos, ठीक है। ऑटोज वर नॉट देयर, ये भी सही है अगर बनाना चाहो तो, कंफ्यूज मत हो लेकिन अभी। There were no autos no taxi, और कोई टैक्सी भी नहीं थी, तो दोबारा से देयर देयर का यूज़ करने की जगह उसी फॉर्म के अंदर उसी कॉन्टेक्स्ट में ले लिया। और, और कोई ऑटो नहीं थे, कोई टैक्सी नहीं थी, and there were no autos no taxi. मैं कारों को रोकने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन कोई नहीं रोक रहा है, ठीक है। तो ये सेंटेंस कौन सा बना, ये है आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। मतलब बोलना तो इसके खैर पास्ट में ही चाहिए था, लेकिन अब इसकी मर्जी भाई, ये उस सीन में चला गया, बिल्कुल जिंदा हो गया, जी रहा है वहाँ पे। मैं कारों को रोकने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है, सिंपल फॉर्मेशन है, तो डूअर मेन वर्ड एक्शन के फर्स्ट फॉर्म में I N G. Doer कौन है, मैं, आई, फिर लगेगा मेन वर्ड एम। अब एक्शन यहाँ पे कोशिश करना, ट्राई, ट्राई में I N G लगेगी, I am trying, मैं कोशिश कर रहा हूँ किस चीज़ की, I am trying to stop cars, मैं गाड़ियों को रोकने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन कोई नहीं रोक रहा है। अब इस कोई नहीं के लिए नो बडी का यूज़ होगा और दोबारा नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन के लिए बट लगाया, साइड में कर दिया, कोई नहीं रोक रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे डूअर है कोई नहीं, ठीक है, इसको मैंने डूअर ले लिया, नो बडी। फिर मेन वर्ड आया इज, क्योंकि सिंगुलर ट्रीट होगा, मैंने अभी बताया था, ठीक है, नो बडी इज। अब एक्शन क्या है, रोकना, सो नो बडी is stopping, कि कोई नहीं रोक रहा है। पूरा सेंटेंस बना, मैं कारों को रोकने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन कोई नहीं रोक रहा है। I am trying to stop cars but nobody is stopping. मैंने सोचा ये कैसा शहर है, ठीक है। तो मैंने सोचा, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, doer main word action, I did think, did छुपा थिंक के अंदर, सेकंड फॉर्म बन गई थॉट, I thought, मैंने सोचा ये कैसा शहर है, ठीक है। दैट लगा दिया है की वाले सेंस के लिए, चाहो तो इग्नोर कर दो। ये कैसा शहर है, ठीक है। अब किस तरह का, मैंने बताया हुआ है यहाँ पे जो हमारा मेन वर्ड, सॉरी जो क्वेश्चन वर्ड आता है, what kind of, what kind of, ठीक है, इस ये यूज़ होता है, किस तरह का शहर। यहाँ पूरा जो क्वेश्चन वर्ड बना वो what kind of city बना, ठीक है, पूरा question word. So what kind of city, फिर मेन वर्ड आएगा क्वेश्चन वर्ड, मेन वर्ड, फिर किसकी बात कर रहे हैं, right. So what kind of city singular है, फिर आया हमारा मेन वर्ड is ये, this, what kind of city is this. जैसे मैं बोलूँ ना किस तरह के इंसान हो तुम, सो what kind of, ठीक है, इंसान की बात कर रहा हूँ, what kind of human, ठीक है। फिर you are भी बोल सकता हूँ, are you भी बोल सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन का भी सेंस आ रहा है, क्वेश्चन ना है उसका भी सेंस आ रहा है, कैसा शहर है ये, ठीक है। अब यहाँ पे कोई मुझे जवाब भी दे सकता है कि हाँ भाई ऐसा ही है बेकार सा, या कोई समझ भी सकता है कि हाँ सही कह रहा है ऐसे, ठीक है। सो मैंने सोचा ये कैसा शहर है, I thought that what kind of city is this. कोई किसी की परवाह नहीं करता, कोई किसी की परवाह नहीं करता। अब कोई नहीं, यहाँ पे फिर वही वाला सेंस आ गया, कोई नहीं, नो बडी यूज़ होगा, not use नहीं होगा।
सो नोबडी को मैंने लिया डूअर के तौर पे, कोई नहीं करता किसी की परवाह, कोई नहीं करता किसी की परवाह। So doer main word action, doer कौन है? कोई नहीं, नोबडी। मेन वर्ड लगेगा डज, प्रेजेंट इंडेफिनिट है और सिंगुलर फॉर्म है nobody. So nobody does, action क्या है? Care. So nobody does care, कोई नहीं करता परवाह। अब डज छुपा केयर के अंदर, केयर्स बन गया। नोबडी केयर्स, कोई परवाह नहीं करता अबाउट एनी वन, किसी की भी, किसी के बारे में भी, ठीक है, सिंपल है। सो कोई किसी की परवाह नहीं करता, nobody cares about anyone, ठीक। तो ये थे आज के सेंटेंसेस। I hope video आपके लिए यूजफुल रही होगी। कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.